हेलो एंड welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग KCC T20 Elite Championship की बात करेंगे, जो कि मैच होगा यहाँ पर अल हजरी वर्सेस डेजर्ट राइडर्स के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर कर लेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट अभी इसी इसी यूट्यूब चैनल पर कवर की जाएंगी। इसके साथ साथ आपको यहाँ पर KCA T20 के वीडियोज़ मिल जाएंगे, इसके साथ साथ आपको यहाँ पर इसी टी टेन स्पेन के वीडियोज़ मिल जाएंगे। तो सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही में telegram channel से जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पर मिलने वाली है। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है। इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करता तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर मिल जाएगी। तो बात करें इस मैच की, तो ये मैच रात को ग्यारह बजकर तीस मिनट पर सुलाबिया ग्राउंड अल जहरा गवर्नाटो कुवैत में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करें तो देखो ये कुवैत के पिच हो गए, यहाँ पर दुबई के पिच हो गई, ओमान के पिच हो गए, ये सारे पिच है ना, वहाँ पर रन्स काफ़ी ज़बरदस्त बनते हैं। हमने शारजाह में देखा है, हमने अल अमीरेट्स क्रिकेट ग्राउंड में देखा है, और यहाँ पर भी शायद रन्स अच्छे बनते हैं, 140 के प्लस आराम से बन सकते हैं। और दोनों ही टीम के पास कुछ प्लेयर ऐसे हैं जो कि टॉप ऑर्डर में खेलने वाले हैं। हम लोग आगे बात करेंगे, जो कि अगर खेल जाते तो ये जो स्कोर यहाँ पर 170, 180 तक भी लेके जा सकते हैं। बैटिंग बॉलिंग वैसे तो दोनों को हेल्प करेगी, क्योंकि दोनों ही टीम के पास अच्छे बॉलर्स भी है, तो दोनों ही टीम इक्वली स्ट्रॉन्ग है। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंस यही रहेगा कि किनकी पहली बैटिंग आती है, क्योंकि जो भी पहली बैटिंग आएगी एक बड़ा स्कोर भी करते हुए नजर आ सकती है। बात करें यहाँ पर ए हमूडुएल हमूडुले की, राइट हैंडेड बैटिंग के साथ साथ ऐसे राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी करवा लेते हैं। ओवरऑल चार मैच के रिकॉर्ड्स मिले इनके, जहाँ पर 40 के एवरेज से 159 रन किए, विकेट्स ली नहीं, लेकिन तीन ओवर्स की गेंदबाजी जरूर करवाई। तो एज अ प्लेयर ऐसे इनको जरूर लेके जाना है, क्योंकि कंटिन्यूसली ओवर्स करवाते नहीं, लेकिन कभी पार्ट टाइम एक दो ओवर्स की गेंदबाजी करवाते हुए नजर आ सकते हैं। तो इनको आप लोग एज अ प्लेयर ट्राई करोगे। बाकी यहाँ से बात करूँ नवाब ददरकर, तो ये डेफिनेटली आपकी टीम के अंदर रहने चाहिए। लेफ्ट हैंडेड बैटिंग करवा लेते हैं, राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी करवा लेते हैं। उनतीस मैच के रिकॉर्ड से जहाँ पर उनके बाईस के एवरेज से 610 रन किए, बारह विकेट निकाले उन्होंने पैंतीस पैंतालीस ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए। डेफिनेटली इन, इनको लेके भी जाना, इवन ऐसे कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए भी एक अच्छी चॉइस बन सकती है। बाकी लुकमान मुस्तफ़ा की बात करो तो सात मैच के रिकॉर्ड्स मिले, चौहत्तर रन किए, ठीक ठाक यहाँ पर, और टॉप ऑर्डर में खेलने आते हैं। बाकी ओवर्स पूरी करवाएंगे वो, सत्ताईस ओवर्स की गेंदबाजी करवा चुके हैं यहाँ पर।
लुकमान मुस्तफ़ा की बात करूँ तो राइट हैंडेड बैटिंग के साथ साथ यहाँ से राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी करवा लेते हैं और हर एक मैच के अंदर यहाँ से चार ओवर्स की गेंदबाजी पूरी करेंगे। सात मैच के अंदर ओवरऑल चार ही विकेट मिली है, लेकिन बैटिंग से भी आपको अच्छा एडवांटेज दे सकते हैं। तो I think differential वे में कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए एक अच्छी चॉइस बन सकती है, ऐसे लुकमान मुस्तफ़ा ट्राई कर सकते हो। एहसानुल हक वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेगा। उन्नीस मैच के अंदर करीबन उनतीस की एवरेज से दो सौ बासठ रन राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेता है। राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी करवा लेगा, डेफिनेटली आपकी टीम के अंदर रहने चाहिए। बाकी यहाँ से बात करें असलम की, असलम यहाँ से कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए इस टीम की बात करें तो सबसे सेफ पिक रहेगा। बयालीस मैच खेला है जहाँ पर चालीस विकेट निकाली है, सत्रह की एवरेज से चार सौ छन्नू, फोर नाइन्टी सिक्स रन भी किए। वो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज है, मिडिल ओवर्स वगैरह में चार ओवर्स की गेंदबाजी पूरी करेगा, तो डेफिनेटली आपको उनके लेके जाना है आ, क्योंकि बैटिंग से भी ये अच्छा खासा एडवांटेज दे सकते हैं। हालांकि आएगा ये चौथे पांचवें नंबर पर भी बैटिंग करने के लिए आएगा और आखिरी के ओवर में आएगा तो वहाँ पर हिट एंड मिस टाइप वाला रहता है, तो हो सकता है यहाँ पर इनके इनके बल्ले से भी यहाँ से परफॉर्मेंस आ सकता है। बाकी बॉलिंग की बात करूँ, बॉलिंग से ज़बरदस्त परफॉर्मेंस आएगा। बात करें जैसे माजिद तांबे जो कि विकेट कीपर बल्लेबाज है, राइट हैंड बैटिंग करवा लेते हैं। नीचे आए बैटिंग करने के लिए तीन ओवर्स तीन मैच के अंदर फोर्टी सिक्स रन जरूर किए उन्होंने, तो विकेट कीपिंग सेक्शन से अगर वो तो इनको आप लोग ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी सेहन शशिका की बात करूँ तो ये श्रीलंका इलेवन की तरफ से खेले थे, जो कि ई वगैरह में खेलते हैं। ग्यारह मैच के अंदर निन्यानवे रन है, इतने कोई खास इफेक्टेड रहेंगे नहीं, तो इनको तो अभी के लिए मैं सजेसेबल बिल्कुल नहीं हूँ, यानी कि इनको बिल्कुल सजेस्ट नहीं करता। ऐसे मोहम्मद शरीफ हमदुले, ये भी एक अच्छी पिक बन सकती है, वन कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए ये भी एक अच्छी चॉइस है। हर एक मैच के अंदर ऐसे तीन से चार ओवर्स की पूरी गेंदबाजी करेंगे, प्लस बैटिंग से भी देखो नीचे आते हैं, लेकिन जब भी बैटिंग करवाते हैं तब यहाँ से ताबड़तोड़ बल्लेबाजी भी करते हैं। तीन दस मैच के अंदर करीबन तैंतीस की वजह से एक सौ अट्ठावन रन है, साथ में ऐसे नौ विकेट निकाले। तो कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए भी एक अच्छी चॉइस है। ऐसे Mirza Ahmed as a player आपकी टीम के अंदर रहना चाहिए, इवन सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि अंडर नाइनटीन अभी जस्ट खेला हुआ है। मिर्जा अहमद तीन मैच के अंदर तीन विकेट, राइट हैंड बैटिंग के साथ साथ ऐसे राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाज है। बात करें यहाँ पर तहूर हमदुले, दो मैच के अंदर तीन विकेट, छः ओवर्स की गेंदबाजी, हर एक मैच के अंदर तीन से चार ओवर्स की गेंदबाजी करेगा। यहाँ से मोहम्मद अंसार, मोहम्मद अंसार डेफिनेटली आपकी टीम के अंदर रहने चाहिए, इनको मैं जरूर लेके जाऊंगा। देखो हमदुले को आप लोग डिफरेंशियल में ट्राई करेगा, लेकिन अंसार आपकी टीम के अंदर रहने चाहिए। देखो ये सारे प्लेयर्स के कहीं पर डेटा अवेलेबल नहीं है, इनमें से कोई भी अपडेट मिलेगी तो इनकी जो भी अपडेट मिलेगी वो आपको टेलीग्राम में मिलेगी, तो आप लोग टेलीग्राम को जाने जाके ज्वाइन कर लीजिएगा क्योंकि अपडेट वगैरह वहीं पर आपको दी जाती है। बात करें जैसे टीम डी आर की, एस विश्वजीत और यहाँ से आमिर जावेद दोनों ओपनिंग करवाए। देखो एस विश्वजीत की बात करूँ तो तीन मैच के अंदर करीबन 44 की वजह से one forty one thirty two run है, पाँच विकेट है। एज अ प्लेयर के साथ कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए इस टीम की सबसे बेहतर पिक यहाँ से इनको डेफिनेटली लेके जाना है। आमिर जावेद लास्ट कब खेले थे, 2017 के अंदर खेले थे। क्या है रिकॉर्ड उनके, fifty two, one forty four, आठ बारह, फिर यहाँ से बयालीस चार। तो ये बंदा आपको अच्छा से अच्छा एडवांटेज दे सकता है। बैटिंग सेक्शन से I think शायद इनको ज़रूर लेके जाना है। आमिर जावेद डेफिनेटली हमारी टीम के अंदर रहने चाहिए। अर्पित पांडे की बात करूँ तो चार मैच के अंदर नाइन्टी सेवन रन है, बैटिंग सेक्शन से दिखे तो इनको जरूर ट्राई करेंगे। आ, बाकी नदीम मुखलेश, ये डेफिनेटली आपकी टीम के अंदर रहने चाहिए। देखो यहाँ से आदित्य पांडे की बात करो तो ये थोड़े से डिफरेंस में ट्राई करना है, लेकिन ऐसे नदीम मुखलेश की बात करो तो ये डेफिनेटली आपकी टीम के अंदर रहने चाहिए, क्योंकि कंटिन्यूसली और यहाँ पर कंस्टिट्यूट प्लेयर है, यहाँ पर तो इनको ट्राई करना है। बाकी यहाँ पर रविंद्र संजीवा कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप की एक और चॉइस। तो इस टीम की बात करें तो इस टीम से हमें दो प्लेयर के ऊपर नजर रखना है, ऐसे एस विश्वजीत और ऐसे रविंद्र संजीवा, ये दोनों ही कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए अच्छी चॉइस है। बात करें ऐसे मोहम्मद साले की, देखो मोहम्मद साले को मैंने इसलिए यहाँ पर रखा है क्योंकि इनके ओवरऑल रिकॉर्ड्स तो नहीं मिले, लेकिन इनके कुछ ब्लॉग वगैरह जो ब्लॉग वगैरह मिलते हैं ना, इनके बारे में कुछ पढ़ने को मिला है। बैट्समैन अच्छा है, यहाँ से अच्छी खासी बैटिंग करवा सकता है, राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेता है। तो जब भी देखो एज अ प्लेयर तो इनको मैं अभी के लिए सजेस्ट नहीं करूँगा क्योंकि डेटा हमारे पास कुछ अवेलेबल नहीं है। हालांकि इनके बारे में ब्लॉग काफ़ी सारे छपे हुए हैं, तो इसी के बदौलत हमने इनको बैटिंग लाइनअप में रखा है क्योंकि बहुत सारे प्लेयर्स के डेटा भी अवेलेबल नहीं है, तो इनको तो अभी के लिए स्मॉल लीग में अवॉइड करेंगे। बाकी पी विश्वंत था थोड़े से ओके ओके रहेंगे, इनको डिफरेंशियल में ट्राई करना है। मोहित हया तो मोहसिन हया तो यहाँ से ओके ओके रहेंगे। बाकी बात करें यहाँ से मनुराज रामा वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ से असेन संगीत वेरी इंपॉर्टेंट और यहाँ से ए परेरा वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये तीनों ही बॉलर्स में से कम से कम आपकी टीम के अंदर दो बॉलर्स तो चाहिए ही चाहिए, आ, क्योंकि ये वही प्लेयर है जो कि ये तीन में से कोई भी एक प्लेयर यहाँ से आपको आज दो से तीन विकेट लेता हुआ नजर आ सकता है। बेंच में से अगर कोई भी प्लेयर खेलता है तो इनके स्टैट्स और उनके अपडेट वगैरह आपको telegram channel पर मिल जाएगी। तो आप लोग टेलीग्राम से ज्वाइन के ज्वाइन हो जाएगा, क्योंकि ये सारे प्लेयर्स की अभी तक तो कोई अपडेट वगैरह मिली नहीं, लेकिन आखिरी वक्त तक भी कोई अपडेट वगैरह मिलेगी तो ये सीधा आपको मैं टेलीग्राम के अंदर अपडेट करवा दूंगा। तो अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। तो बात करें यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन में तो ऐसे आर संजीवा हमारी टीम के अंदर रहेंगे। बाकी ऑप्शंस तो सारे मैंने आपको बता दिए, तो डिटेल में जा जाके देखना हो तो एक बार वीडियो को अच्छे से देख लीजिएगा। और ये मैच मैच अच्छी है यहाँ पर इन्वेस्टमेंट के लिए, तो आप लोग चाहो तो यहाँ से दो से टीम टीम बना सकते हो ग्रैंड लीग के लिए। बैटिंग सेक्शन में ऐसे ऐसे एन दादरकर, यहाँ से ए हमूडुले, ए जावेद और यहाँ से मोहम्मद शरीफ हमदुले हमारी टीम के अंदर रहेंगे। बाकी यहाँ से एन मुखले को मैंने लिया हुआ है। बाकी बात करें यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन की, तो यहाँ से नीचे से मैंने एम रामा और यहाँ से एस विश्वनाथ को लिया है, सॉरी एस विश्वजीत को मैंने लिया है। बाकी ऑप्शंस मैंने सारे आपको बता दिए और आप देख सकते हो सिलेक्शन बहुत सारे प्लेयर्स का ज़्यादा है, लेकिन मैंने इन प्लेयरों को लिया नहीं। आप लोग चाहो तो सेफ जाना चाहो तो ले सकते हो। बॉलिंग सेक्शन में से ऐसे एल मुस्तफ़ा, एम अंसार और ऐसे ए परेरा हमारी टीम के अंदर रहेंगे। बाकी ऑप्शंस तो मैंने आपको बता दिए, तो ज़्यादा कुछ डिस्कस करूंगा नहीं इनके बारे में। तो टीम की बात करूँ तो मेरी टीम कुछ इस तरह से रह सकती है। कैप्टन मैंने किया हुआ यहाँ से आर संजीवा को और वाइस कैप्टन यहाँ से विश्वजीत हमारे वाइस कैप्टन रहेंगे। देखो ज़्यादातर पब्लिक की बात करें जैसे यहाँ से ज़्यादातर दादरकर को ज़्यादातर पब्लिक कैप्टन करते हुए जा रहे हैं, तो आप लोग भी अगर सेव चाह रहे हो तो इनको कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। बाकी ऑप्शंस की बात करो तो ऐसे मोहम्मद शरीफ हमदुल एक अच्छी चॉइस है, इनको आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टन करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी चॉइस सारी मैंने आपको बता दी हुई। तो अभी के लिए मेरी टीम कुछ इस तरह से रहेगी। याद रहेगी ये जो टीम है डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम में मिलेगी। फाइनल लाइनअप के बाद तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है, इनके अगर लिंक वर्क नहीं करता तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपल है, आपको उसे ज्वाइन कर लेना है क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर मिल जाएगी। तो यहाँ अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को आपको लाइक और शेयर कर देना है, साथ ही में यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा क्योंकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं। तो हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, और आप लोग यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि इस टूर्नामेंट के साथ साथ हम लोग यहाँ से K C A T twenty cover कर रहे हैं, इसी टी टेन स्पेन कवर कर रहे हैं, बुखातिर फिफ्टी ओवर्स कवर कर रहे हैं। तो सारे अच्छे मैचेस की वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। तो मिलते हैं हम लोग अगली वीडियो में, तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी विनिंग करते रहो। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।